क्या आप अपना लॉन्ड्री का बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, छोटा स्टार्टअप शुरू करना चाहते हैं अपने घर से या अपने लोकेशन से? तो इस वीडियो में आपको पूरा गाइड मिलेगा किस तरीके से आप अपना लॉन्ड्री बिजनेस शुरू कर सकते हैं और क्या क्या चीज़ आपको ध्यान में रखना पड़ेगा ताकि आप एक सफल लॉन्ड्री बिजनेस शुरू कर सकें और ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को सर्विस प्रोवाइड कर सकें और रेवेन्यू अर्न कर सकें। तो चलिए इस वीडियो गाइड को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपको ये बात बता दूं कि इस वीडियो का आपका टाइम स्टैम्प दिया हुआ रहेगा कि किस अंश में कि क्या क्या चीज़ मैंने कवर किया है। तो अगर आप थोड़ा सा जल्दी में हैं तो आप स्किप करके देख सकते हैं, वो टाइम स्टैम्प आपके मोबाइल में दिखेगा, जो आपका स्क्रीन है वहाँ पे देखे आप देख पाएंगे, या आपके डेस्कटॉप में आप देख पाएंगे, या डिस्क्रिप्शन में आप देख पाएंगे कितने समय में कौन सा पार्ट शुरू हो रहा है। थोड़ा सा लंबा वीडियो है पर ये पूरा गाइड है आपके लिए किस तरीके से आप लॉन्ड्री बिजनेस शुरू कर सकते हैं। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे लॉन्ड्री और क्लोथ क्लीनिंग बिजनेस के बारे में। यहाँ पे मैंने ड्राई क्लीनिंग इंक्लूड नहीं किया है क्योंकि जब भी आप ड्राई क्लीनिंग करते हैं तो उसके लिए आपको अलग से एक प्रोसेस होता है ड्राई क्लीनिंग का। तो यहाँ पे मैं उस वो प्रोसेस बाद में आप अपग्रेड कर सकते हैं, अपने बिजनेस को आगे बढ़ा सकते हैं। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स में बताऊंगा किस तरीके से आप अपना लॉन्ड्री का बिजनेस जो है वो शुरू कर सकते हैं कम खर्च में ऑब्वियसली, और कौन आपका टारगेट ऑडियंस है, पूरा बिजनेस स्टडी जो है, पूरा बिजनेस डिटेल्स मैं आपको बताऊंगा ताकि आप आसानी से इस बिजनेस के बारे में जान सकें। और अगर आपको लगता है कि इस बिजनेस में आप आना चाहते हैं तो फिर इस गाइड को फॉलो करके आप ज़रूर अपना बिजनेस शुरू कर सकते हैं। ओके, तो शुरू करने से पहले जैसे आपको मैं बार बार बताता हूँ कि जो भी मैं बिजनेस गाइड बन, बनाता हूँ आपके लिए, इस जगह भी यूज़र बायर जानना बहुत ही ज़रूरी होता है। कस्टमर मतलब कस्टमर सोच के अगर चलेंगे तो बहुत दिक्कत हो जाती है। You have to define who is your user, मतलब जो भी आप सर्विस प्रोवाइड करेंगे उसको यूज़ कौन करेगा, उसको खरीदेगा कौन। तो यहाँ पे आपका पोटेंशियली लॉन्ड्री का बिजनेस में जो भी कपड़ा पहनता है, मैं भी जब कपड़ा पहनता हूँ मैं भी आपका कस्टमर हूँ, पॉसिबल या पर्सपेक्टिव कस्टमर्स हूँ। पर आपको यहाँ पे वैसा नहीं है कि कोई भी कपड़ा पहनने वाला आदमी आपका कस्टमर है, ऐसा सोचने से आपको नहीं चलेगा। आपको यहाँ पे स्पेसिफाई करना पड़ेगा कि आपका टारगेट ऑडियंस कौन है। तो यहाँ पे आपका टारगेट ऑडियंस है न्यूक्लियर फैमिलीज। न्यूक्लियर फैमिली जहाँ पे लोगों के पास टाइम नहीं है अपना कपड़ा धोने के लिए, आयरन करने के लिए, और उनको एक सर्विस चाहिए, ये आपका प्राइम टारगेट ऑडियंस है। फिर आपका हो जाता है ओल्ड एज होम, मतलब जो बुजुर्ग आदमी हैं, बुजुर्ग वयस्क लोग हैं, सीनियर सिटीजन्स हैं, ओल्ड एज लोगों को आपको टारगेट करना पड़ेगा क्योंकि ऑब्वियसली कपड़े धोने में दिक्कत होती है। फिर आपके स्कूल्स, स्पेशली आपका बोर्डिंग स्कूल या कॉलेजेस के सामने, क्योंकि कॉलेज स्टूडेंट जो हैं, अगर आप एक रेपुटेड कॉलेज में जाते हैं आपको यूनिफॉर्म पहनना पड़ेगा, तो बच्चों के पास टिपिकली अगर आप एक गुड इनफ कॉलेज के आसपास में अगर रहते हैं तो वहाँ पे लोगों के पास पैसा होता है। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि आप ऐसे कॉलेज के सामने खोलिए कि जहाँ पे स्टूडेंट जो है वो आपका कोई भी इनफॉर्मल ड्रेस पहन के चले जाते हैं। जहाँ पे यूनिफॉर्म पहनना पड़ता है, जहाँ पे डिसिप्लिन है, वहाँ पे अगर जाएंगे तो वहाँ पे, क्योंकि अगर स्टैंडर्ड कॉलेज होगा तो उनके माँ स्टूडेंट्स भी स्टैंडर्ड होंगे, स्टूडेंट्स के स्टूडेंट्स अगर स्टैंडर्ड होंगे तो उनके माँ बाप भी स्टैंडर्ड होंगे, so they can spend money. So college students या स्कूल स्टूडेंट्स को बोर्डिंग स्कूल के वहाँ पे आप उनको टारगेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हो जाता है हॉस्पिटल्स। ऑब्वियसली हॉस्पिटल्स, अभी हेल्थ केयर जो है That is a booming sector, right. तो वहाँ पे आपका जो नर्सेज जो कपड़ा पहनते हैं, मास्क पहनते हैं, उसको साफ़ करना पड़ता है, धोना पड़ता है। पेशेंट जो कपड़ा पहनते हैं उसको धोना पड़ता है, उसको साफ़ सफाई करना पड़ता है। सो उनको लॉन्ड्री का रिक्वायरमेंट बहुत रेगुलर बेसिस में होता है। आपका होटल्स में एज यूजुअल आपको पता ही है। फिर आपके जो डॉक्टर्स हैं, डेकोरेटर्स, सॉरी डेकोरेटर्स हैं, डेकोरेटर्स अभी तो आपका जैसे इवेंट मैनेजमेंट का बिजनेस तो पूरा डूब गया, पर डेकोरेटर जो है जहाँ पे आपका केटरर होता है, वो जो पूरा सजाते हैं, पूरा बनाते हैं, तो उनका रेगुलर बेसिस में उसको धोना पड़ता है। जो भी टेबल क्लॉथ होता है, जो भी इस्तेमाल करते हैं, उसको अभी धोना पड़ता है। वो तो खुद नहीं धोएंगे, वो किसी को आउटसोर्स करेंगे। तो ये चीज़ आप आउटसोर्स कर सकते हैं। उनका जो गंदा कपड़ा है या जो भी डेकोरेटर का कपड़ा है उसको आप साफ सफाई कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको मैंने क्या बताया, ये कमर्शियल एस्टैब्लिशमेंट, ये कमर्शियल, ये कमर्शियल, ये भी आप, ये आपका इंडिविजुअल हो जाता है, ये आपका इंडिविजुअल हो जाता है, ये आपका इंडिविजुअल हो जाता है। तो यहाँ पे मैंने आपको तीन बताए हैं जो इंडिविजुअल हैं, जहाँ पे आप इनको टारगेट कर सकते हैं, और यहाँ पे तीन मैंने आपको बताए हैं जो कमर्शियली, जहाँ पे आपको बल्क में मिलेगा। यहाँ पे आपका मार्जिन ज़्यादा होगा, यहाँ पे आपका मार्जिन कम होगा, यहाँ पे वॉल्यूम कम होगा, पर यहाँ पे रिलेटिवली वॉल्यूम बहुत ज़्यादा होगा। तो बायर कौन है यहाँ पे, मैंने आपको तो यूज़र बता दिया। बायर कौन है? Buyer typically is similar to user. तो ये बहुत बड़ा एडवांटेज है, क्योंकि यहाँ पे आपको मार्केटिंग में फ़ायदा होगा, आपको इधर उधर भटकना नहीं पड़ेगा। जैसे मैंने बार बार कहा है, मैं एग्जांपल देता हूँ ट्यूशन का, प्राइवेट ट्यूशन का यूज़र कौन होता है? बच्चा होता है, और बायर कौन होता है, मतलब पैसा कौन देता है? पेरेंट्स देता है। तो यहाँ पे यूज़र बायर जब अलग होता है तब आपकी मार्केटिंग स्ट्रैटेजी अलग होगी। उसके बारे में अगर आप जानना चाहते हैं तो आप हमारे प्राइवेट ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, 1% ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, जहाँ पे आप अपना क्वेश्चन आंसर पूछ सकते हैं या कमेंट सेक्शन में हमें पूछ सकते हैं। Definitely we will help you out. तो ये हो गए आपके यूज़र और बायर। और चलिए नेक्स्ट देखते हैं कि इस सीरीज में, गाइड में और क्या है। तो यहाँ पे कस्टमर आपको कहाँ मिलेगा, ऑनलाइन या ऑफलाइन? क्योंकि आपका जो बिजनेस है दैट इज लोकेशन सेंट्रिक, मतलब आपका यहाँ पे आपने दुकान खोला है, आपका यहाँ पे एजेंसी है या आपका यहाँ पे काम होता है, तो with in you know five kilometre या आपका थ्री किलोमीटर रेडियस के अंदर ही आपके कस्टमर्स आएंगे। कोई बीस किलोमीटर दूर से तो आपको कपड़ा देने नहीं आएगा, unless and until there is a service, और अगर आप वहाँ से पिकअप करवा रहे हैं तो आपका जो कस्टमर रेडियस है that is within five to three to five kilometres, उसके अंदर ही होता है, उससे ज़्यादा नहीं होता। Five kilometres is on the higher side, three kilometres is also on the higher side, but that is the optimum you know radius where you have to work and where you will work. So mostly अभी कोरोना की वजह से तो आप ऑनलाइन ही आपको करना पड़ेगा, ऑफलाइन में करेंगे तो कोई देखने वाला नहीं है, पर स्टिल यहाँ पे आपको बैलेंस रख के चलना पड़ेगा। और यहाँ पे एक तरीके से आपका जो मार्केटिंग स्ट्रेटेजी वो बहुत ही सॉल्व हो गया, वो बहुत ही ईजी हो गया। कैसे हो गया ईजी, मैं आपको बता देता हूँ। वो ईजी इसलिए हो गया है, जब भी आप सोचिए कि फेसबुक में टारगेटिंग कर रहे हैं या गूगल में टारगेटिंग कर रहे हैं या इवन यूट्यूब में वीडियोस बना के अगर आप टारगेटिंग कर रहे हैं, तो आपको पता है कि आपके बिजनेस के, मतलब आपके एरिया के विद इन थ्री किलोमीटर या फाइव किलोमीटर रेडियस के अंदर ही आपको आपको एडवर्टाइजमेंट करना पड़ेगा ऑनलाइन में।
ये बहुत बड़ा एक एडवांटेज होता है कि आपको उसके बाहर एडवर्टाइजमेंट करके कोई फ़ायदा नहीं है। सो विद इन जब आप फेसबुक में ऐड देंगे और उसका पूरा कोर्स हमारे प्राइवेट ग्रुप में दिया गया है, वहाँ पे हम बताते हैं, स्टेप बाय स्टेप बताते हैं। और रिसेंटली हम कुछ फ्यूचर में कुछ वीडियोस अपलोड करेंगे आपके लिए किस तरीके से आप फेसबुक पे ऐड दे सकते हैं, गूगल पे ऐड दे सकते हैं बहुत ही आसानी से। अगर आप महीने में दो तीन हज़ार रुपये खर्चा करते हैं तो वहाँ से भी आपका बहुत अच्छा लीड जनरेट हो जाएगा। तो अगर आप फेसबुक पे ऐड देते हैं तो आप अपने बिजनेस या अपने पिन कोड या अपने एरिया के अराउंड तीन किलोमीटर रेडियस में आपने एडवर्टाइजमेंट किया, वहाँ से आपका ऑनलाइन लीड जनरेशन हो जाएगा, कॉल जनरेशन हो जाएगा। ऑफलाइन में क्या करना है, ऑब्वियसली जितने भी अपार्टमेंट्स हैं, जितने भी एरियाज है, वहाँ पे आप क्या कर सकते हैं, पैम्फलेट छपवा सकते हैं। पैम्फलेट पैम्फलेट में क्या करना है, अपना सर्विसेज बताना है और अपना फ़ोन नंबर अपना फ़ोन नंबर बताना है, अपने सर्विसेज बनाना है। और जैसे आपको मिल जाएगा, कोई ना कोई बंदा मिल जाएगा जो आपके लेटर बॉक्स में जाके डाल देगा और लेटर बॉक्स में लोग देखेंगे या न्यूज़पेपर में आप जो लीफलेट डिस्ट्रीब्यूशन होता है उसके माध्यम से आप लोकल ऑडियंस के पास ऑफलाइन भी पहुंच जाएंगे और ऑनलाइन भी पहुंच जाएंगे। क्योंकि यहाँ पे आपको ध्यान भी रखना है, ऑफलाइन और ऑनलाइन दोनों इंपॉर्टेंट है। ऑफलाइन में अटेंशन ग्रैब करके या होल्ड करके रखना बहुत डिफिकल्ट हो जाता है, पर ऑनलाइन में जब आप करते हैं ना, आप लोगों के मोबाइल में घुस जाते हैं, क्योंकि लोग अपने मोबाइल को सात घंटा डेली देखते हैं या चार घंटा या पाँच घंटा डेली देखते हैं। तो वहाँ पे अगर आप घुस जाएंगे, so your chances of capturing their attention is much higher. So अभी आप फोकस कीजिए कि ऑनलाइन में करना है, फिर आस्ते आस्ते जब लॉकडाउन खुलेगा या सिचुएशन थोड़ा सा नॉर्मल होगा तब आप ये दोनों कंटिन्यू एक साथ भी कर सकते हैं। पर मैं प्रेफर करूँगा because I do online business and I find online promotion to be more and more effective. पर यहाँ पे आपको दोनों का ही बैलेंस रखना पड़ेगा, आपको देखना पड़ेगा कौन सा इफेक्टिव है। आप फिफ्टी फिफ्टी बैलेंस में कर सकते हैं, सिक्सटी फोर्टी बैलेंस भी कर सकते हैं, सेवेंटी थर्टी बैलेंस भी कर सकते हैं। आपको ये थोड़ा सा फिगर आउट करोगे, थोड़ा सा एक्सपेरिमेंट करोगे, आपके पास ये पूरा आंसर आपके पास आ जाएगा। हर एक बार जो है आपको डेटा जो है एनालाइज करना पड़ेगा, आपको एनालाइज करना पड़ेगा, एनालाइज आपको करना पड़ेगा। सोचिए कि आपने दस तारीख को ऐड दिया था या सोलह तारीख को ऐड दिया था, ऑफलाइन में ऐड दिया था, तो आपको पता चल जाएगा कि इस दिन की इस दिन से मैं तीन दिन का विंडो देखूंगा और देखूंगा कितना सारा कॉल आ रहा है। कॉल नहीं आ रहा है तो फिर ऑफलाइन में आपका काम नहीं हो रहा है। ऑनलाइन में देखेंगे कि सात दिन मैंने देखा, आठ दिन मैंने देखा, अगर दस कॉल आ रहा है तो हाँ ये मेरा इफेक्टिव है, तो यहाँ पे ज़्यादा मैं फंड एलोकेशन करूँगा। तो इसी तरीके से आप कस्टमर तक रीच आउट कर सकते हैं। और जैसे मैंने कहा कि आपका लोकल कस्टमर आपको टारगेट करना पड़ेगा, आपको दस किलोमीटर बीस किलोमीटर दूर टारगेट करके कोई फ़ायदा नहीं है। और डिजिटल मार्केटिंग एजेंसी को ज़रूरत नहीं, देने की ज़रूरत नहीं है। आप खुद ही यूट्यूब में या हमारे ग्रुप के साथ जब जुड़ेंगे हम आपको मदद कर देंगे किस तरीके से आप इसको सेटअप कर सकते हैं। बहुत ही आसानी से आप इसको टारगेट कर सकते हैं, कस्टमर को पा सकते हैं। तो चलिए बात करते हैं कि ये कहाँ पे चलेगा, आपका लोकेशन, डिज़ायरेबल लोकेशन कौन सा है, अर्बन है, सेमी अर्बन है, रूरल है। आप मुझे बताइए कि कहाँ पे होगा।
गेस कीजिए गेस कीजिए। Obviously the best part is urban area जहाँ पे लोग ज़्यादा है, उन लोगों की तादाद ज़्यादा है, जो population density is very high, और उसी के साथ साथ लोगों के पास टाइम जो है वो कम होता है, पैस, पैसा जो है वो ज़्यादा होता है compare to you know semi urban and rural. Rural में करके फ़ायदा नहीं है क्योंकि ऑब्वियसली लोगों के पास पैसा कम है, टाइम ज़्यादा है, सो वो अपना कपड़ा खुद ही धोते हैं। और सेमी अर्बन में भी slowly there is a balance between urban and rural, तो ये सेगमेंट भी आप टारगेट कर सकते हैं। यहाँ पे भी अगर आप किफ़ायती दाम में अगर सर्विस प्रोवाइड करते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पे ग्रोथ हासिल कर सकते हैं। सो, यहाँ पे जब आप अर्बन एरिया में काम कर रहे हैं या सेमी अर्बन एरिया में काम कर रहे हैं, जैसे मैंने कहा कि आपको तीन सेगमेंट मैंने दिया था। कौन सा सेगमेंट मैंने दिया था आपको? मैंने तीन सेगमेंट दिया था, वो है आपका न्यूक्लियर फैमिली, आपका old age home, school colleges मतलब जहाँ पे बोर्डिंग स्कूल है या कॉलेज के बच्चे रहते हैं, या आपके हॉस्पिटल्स हैं, डेकोरेटर्स हैं, और ऑल्सो और एक चीज़ मैं आपको बोलना भूल गया था, वो है बुटीक। छोटे छोटे बहुत सारे बुटीक्स होते हैं, उनको भी हेल्प चाहिए होती है ड्राई क्लीनिंग का, जो आपके ब्राइडल कपड़े सेल करते हैं, साड़ी सेल करते हैं, उनको भी रिक्वायर्ड होता है। जो क्लोथिंग शॉप होता है, जो कपड़ा बेचते हैं या कपड़ा आपका प्रोवाइड करते हैं, शर्ट का शॉप है, टी शर्ट का शॉप है, टी शर्ट सेल करते हैं, तो ये इनको भी आप टारगेट कर सकते हैं, इनकी भी रिक्वायरमेंट होती है। हैवी रिक्वायरमेंट अगर नहीं होता है फिर भी इनके पास रिक्वायर आपको रेगुलर बेसिस में थोड़ा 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 काम मिलता रहेगा। तो आप जब सेमी अर्बन एरियाज में हैं तो आपको यहाँ पे देखना पड़ेगा कि ये जो ऑडियंस है, जो मैंने आपको बताया एक दो तीन, एक दो तीन चार, एक दो तीन चार पाँच, पाँच मैंने और पाँच और तीन मतलब आठ ऑडियंस मैंने आपको बता दिया। ये आठ ऑडियंस आपको कहाँ मिलेगा, तो आपको इसको ढूंढना पड़ेगा। और जैसे आपको पता है यू आर स्मार्ट इनफ, आप ये वीडियो देख रहे हैं, यू आर स्मार्ट इनफ, आपको पता चल जाएगा। फिर आप इसको ऑनलाइन के माध्यम से, ऑफलाइन के माध्यम से टारगेट कर सकते हैं और उनको कस्टमर लीड जनरेट कर सकते हैं। सो सेम चीज़ आप अप्लाई करेंगे अर्बन और सेमी अर्बन एरिया में, थोड़ा सा ब्रांडिंग आपका अच्छा ना हो पड़ेगा, कॉल टू एक्शन अच्छा होना पड़ेगा। ये चीज़ अगर आप अच्छा करते हैं तो ऑनलाइन में इजीली आप इसको लीड जनरेट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो चलिए बात करते हैं कि आपको क्या लाइसेंसिंग की ज़रूरत होगी जब आप बिजनेस शुरू करेंगे। ऑब्वियसली अगर आप बिजनेस शुरू करते हैं तो ट्रेड लाइसेंस चाहिए होता है। ट्रेड लाइसेंस मैं बार बार कहता हूँ कि आपके लोकल म्यूनिसिपैलिटी आपको प्रोवाइड करती है, या आप यहाँ पे कोई भी सी आपका सीए जो है या लॉयर जो है उससे आप बात कीजिए, वो आपको बता देगा कि कैसे क्या होता है, नहीं तो ऑनलाइन में सर्च कीजिए आपको मिल जाएगा। स्पेशल टाइप का लाइसेंस चाहिए होता है, नॉट रियली अभी आपको नहीं चाहिए होगा, बट अगर आप कमर्शियल काम उठाना चाहते हैं, जैसे आपका हॉस्पिटल्स का, हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ का, होटल्स का, तो वहाँ पे अगर आप आईएसओ सर्टिफिकेशन यानी आईएसओ 9000 या आईएसओ 9001 का अगर सर्टिफिकेशन उठाते हैं या गवर्नमेंट टेंडर के लिए अप्लाई कर रहे हैं, तो उस जगह पे अगर आपका आईएसओ सर्टिफिकेशन होता है तो वहाँ पे आपको प्रेफरेंस ज़्यादा मिलेगी। अगर आपका ब्रांड वैल्यू अच्छा है तो फिर ऑब्वियसली आपको बेनिफिट होगा। पर आप अगर आप इसको और ज़्यादा बड़ा स्केल में काम करना चाहते हैं तो वहाँ पे आपको वाटर, क्योंकि बहुत ज़्यादा पानी चाहिए होता है, वाटर, फायर, और आपका पोल्यूशन का एनओसी चाहिए होगा अगर आप उसको बहुत बड़े लेवल पे काम कर रहे हैं। पर इनिशियल छोटे स्टेज में जब आप काम कर रहे हैं तो उसमें आपको कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपको जीएसटी रिक्वायर्ड है या नहीं है। When you are dealing with businesses, when you are dealing with businesses as in commercially अगर आप काम कर रहे हैं, होस्ट, हॉस्टल के साथ, हॉस्पिटल के साथ, होटल के साथ काम कर रहे हैं, डेकोरेटर, डेकोरेटर के साथ काम कर रहे हैं, जिनको जीएसटी आप वो आपका क्लेम करते हैं, इनपुट जीएसटी क्लेम करते हैं, तो अगर वो चाहते हैं, अगर कमर्शियली डील डील कर रहे हैं इनके साथ, तो फिर आपको जीएसटी चाहिए होगा। पर अनलेस एंड अनटिल आपका 40 लाख का थ्रेशोल्ड क्रॉस नहीं हो रहा है, 40 लाख का रेवेन्यू अगर आपका क्रॉस नहीं हो रहा है, तो आपको जीएसटी की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि आप विद इन द आप इंट्रा स्टेट काम कर रहे हो, आप इंटर स्टेट तो काम नहीं कर रहे हो, आप अपने 2-3 किलोमीटर या 5 किलोमीटर रेडियस के अंदर ही काम कर रहे हो, तो उससे ज़्यादा आपका तो मतलब कस्टमर बेस उतना आएगा नहीं। तो यहाँ पे इनिशियल स्टेज में अगर आप प्राइ-, प्राइवेट यानी न्यूक्लियर फैमिलीज को, बुजुर्ग लोगों को टारगेट कर रहे हैं, तो फिर वहाँ पे जीएसटी की ज़रूरत नहीं होती है। You can you know work around that. फिर बाद में जब आप कमर्शियल काम कर रहे हैं, ग्रोथ स्टेज में हैं, कमर्शियल हॉस्टल्स, हॉस्पिटल्स या होटल के साथ काम कर रहे हैं, तो फिर आप जीएसटी अप्लाई कर सकते हैं and then you can carry forward. But it if you want to start off right now, GST is not mandatory. So आप ट्रेड लाइसेंस के साथ ही शुरू कर सकते हैं। तो यहाँ पे चलिए बात करते हैं कि कितना वर्किंग कैपिटल चाहिए, प्रॉपर्टी कितना चाहिए, इक्विपमेंट इन्वेस्टमेंट कितना चाहिए। मैं आपको डिटेल्स में इस वीडियो में मैं आपको डिटेल्स स्प्लिट अप दूंगा, मैं आपको बता दूंगा कितना पैसा लेके अगर आप शुरू करते हैं कितने दिन आप चला सकते हैं विदाउट रेवेन्यू और किस तरीके से आप ग्रोथ कर पाएंगे। So ideally we suggest that you start off with a capital of 200,000, मतलब 2 लाख रुपए अप्रॉक्सीमेटली मिनिमम 2 लाख रुपए से आप शुरू कीजिए। प्रॉपर्टी आपका आप घर से शुरू कर सकते हैं, गराज से शुरू कर सकते हैं। इनिशियल स्टेज में आपको भाड़ा लेने की ज़रूरत नहीं है, आप आपका, आपका जो रेसिडेंशियल प्रॉपर्टी है वहीं से आप शुरू कर सकते हैं। इक्विपमेंट आप अपना जो घर में जो वॉशिंग मशीन है, अगर आप 10 कपड़ा उठाते हैं आप खुद के हाथ से भी धो सकते हैं, सो कर सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इनिशियल लेवल पे आपको उतना इन्वेस्टमेंट नहीं करना पड़ेगा, पर कहाँ इन्वेस्टमेंट करना पड़ेगा मैं आपको बताता हूँ। तो जैसे मैंने कहा कि आपको कितना कैपिटल इन्वेस्ट, मतलब कितना पूंजी लेके आपको चलना पड़ेगा, तो यहाँ पे आपका एम्प्लॉय एक्सपेंस ऑब्वियसली रहेगा। मेन जो आपका एक्सपेंस होगा वो होगा कि धोबी, मतलब जो आपका काम करेगा, एक होगा डिलीवरी का काम, ठीक है, एक हो एक होगा अगर जब आप बहुत ज़्यादा स्टाफ हो जाता है तो एक होता है मैनेजमेंट का काम, एक होता है खाता बुक जो खाता रखेगा, और मे बी अगर आप सेल्स का एक डेडिकेटेड टीम रखना चाहते हैं which will obviously pay you for you know multiple times if you do it, आपको सिस्टम तैयार करके रखना हुआ होगा। यहाँ पे इनिशियल स्टेज में आप ये डिलीवरी का काम, सेल्स का काम, मैनेजमेंट अकाउंट का काम खुद ही कर सकते हैं। एक धोबी को हायर कर सकते हैं, उसको आप आठ हज़ार रुपये तनख्वाह दीजिए महीने का, ठीक है। फिर अगर आपका काम बढ़ता है तो फिर आप दो धोबी रखिए तो सोलह हज़ार रुपये हो जाता है। तो इसी तरीके से आप कर सकते हैं, ऑटोमेशन भी कर सकते हैं वॉशिंग मशीन के माध्यम से, बहुत सारे अभी एडवांटेजेस हैं। पर इनिशियली आपका जो इन्वेस्टमेंट होगा, एम्प्लॉय एक्सपेंस होगा, दैट विल बी अप्रॉक्सीमेटली, अगर अब मैं एक धोबी रखता हूँ और एक डिलीवरी बॉय रखता हूँ या पार्ट टाइम टेलीकॉलर में अगर रखता हूँ, सो मेरा बारह हज़ार, आठ हज़ार और you know seven thousand, eight thousand आपको मिल जाएगा, ट्वेल्व थाउजेंड पर मंथ अगर आपका खर्चा होता है, राइट। प्रॉपर्टी रेंटल आप खुद के प्रॉपर्टी से शुरू कर रहे हैं सो कोई खर्चा नहीं है, पर अगर आप भाड़े पे ले रहे हैं तो कोई भी प्रॉपर्टी आपका चल जाएगा। सिर्फ यहाँ पे ध्यान रखना पड़ेगा कि पानी का इशू आपको पहले से ही क्लियर करके रखना पड़ेगा, नहीं तो लोग आपको गाली देंगे और मकान मालिक जो आपको भगा देगा कुछ दिन बाद। तो यहाँ पे पाँच से आठ हज़ार रुपये आपका महीने का खर्चा है। इलेक्ट्रिसिटी, इंटरनेट, इंटरनेट यहाँ पे नहीं चाहिए होगा, इनिशियली आप अपने मोबाइल से ही चला सकते हैं, you don't need internet. You need obviously electricity. अगर आप आयरन का काम कर रहे हैं, आप वॉशिंग मशीन चला रहे हैं, तो अप्रॉक्सीमेटली अगर आपका तीन से पाँच हज़ार रुपये पर महीना अगर आपका बिजली का खर्चा होता है। मार्केटिंग एंड सेल्स बजट, ये आपका सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है, three to five thousand per month. ये आप खुद ही इसको कर सकते हैं। हमारे प्राइवेट ग्रुप में अगर जुड़ते हैं तो हम आपको गाइड करेंगे किस तरीके से आप फेसबुक मार्केटिंग के माध्यम से लोकल कस्टमर्स को टारगेट कर सकते हैं। तो टोटल खर्चा कितना हुआ, चलिए तो हम लोग टैली करते हैं, बारह हज़ार, और यहाँ पे आप खुद के प्रॉपर्टी से कर रहे हैं तो कोई खर्चा नहीं है। यहाँ पे पाँच हज़ार आपका बिजली का खर्चा, यहाँ पे पाँच हज़ार, टोटल कितना हो गया बाईस हज़ार रुपये प्रति महीना। यहाँ पे मैंने सिक्स एक्स क्योंकि दिया है, दिया क्यों है, सिक्स एक्स का मतलब ये होता है कि आपको ये जो बाईस हज़ार रुपये प्रति महीना है, इसको छः महीने का आपका पैसा मतलब खर्चा जो है वो आपके पास होल्ड करके आपको चलना पड़ेगा, ताकि आप गाइड ये सोचो कि छः महीना आपके धंधे में कुछ पैसा नहीं आने वाला, तो आपके पास वो वर्किंग कैपिटल होना चाहिए ताकि आप गिव अप ना करें। तो यहाँ पे मैं अगर छः से मल्टीप्लाई करता हूँ तो छः महीने के लिए मुझे कितना पैसा चाहिए होगा, एक लाख बीस प्लस बारह हज़ार, मतलब एक लाख चौवालीस हज़ार रुपये मेरे को one lakh forty two thousand rupees मेरे को चाहिए होगा। ठीक है, रिमेनिंग कितना रुपये बच गया मेरा, फिफ्टी एट थाउजेंड। तो फिफ्टी एट थाउजेंड आपको कहाँ खर्चा करना है, जैसे मैंने कहा था दो लाख रुपए हमेशा आपके पास अगर स्पेयर कैश होता है तो बहुत फ़ायदा होता है। तो फिफ्टी एट थाउजेंड में कैसे आप इक्विपमेंट में भी इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं, चलिए देख लेते हैं। इक्विपमेंट जैसे आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आप, ये आपका स्टीमर होता है, गारमेंट स्टीमर होता है। जब भी आप किसी बुटीक के साथ काम कर रहे हैं या किसी क्लोथिंग कंपनी के साथ काम कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको वो मदद करेगा कि बुटीक के कपड़े जैसे आप देख पा रहे हैं कि आप ऑन स्पॉट जाके काम कर रहे हैं, आप उनको एक आयरनिंग का सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं। ये बहुत ही रिक्वायर्ड होता है, स्पेशली जब इवेंट्स का काम होता है, जब शादी का काम होता है तो लोकेशन में तो जाना पॉसिबल नहीं होता, आपको लोकेशन में जाना पड़ता है, जो ब्राइड ग्रूम है वो आपके पास नहीं आ सकता है। तो ये आपका आप परचेज कर सकते हैं, पाँच हज़ार नौ सौ इसका कॉस्ट है। उसके बाद जो नॉर्मल आयरनिंग का बोर्ड हो, आयरनिंग के लिए जो होता है, इट कॉस्ट यू हज़ार रुपये का आपको मिल जाएगा। नोज़ल वाला जो स्प्रे करता है, पानी स्प्रे करता है, तो ये आप इस्तेमाल कर सकते हैं आयरनिंग करने के लिए। So you have to buy something which will last you for a year, मतलब दो साल का वारंटी है, so you can definitely use that. अगर आप इनिशियल स्टेज में शुरू कर रहे हैं तो अगर आप धोबी हायर नहीं करना चाहते हैं तो आप वॉशिंग मशीन खरीद सकते हैं। यहाँ पे सात के जी का आपका फाइव स्टार सेमी ऑटोमेटिक है।
ड्रायर, वॉशिंग सब कुछ यहाँ पे हो जाता है। तो कपड़ा आप यहाँ पे डालेंगे, आप खुद ही धुल जाएगा। जो भी उसके गंदे धब्बे हैं वो आप खुद हाथ से धो दीजिएगा या कि जो धोबी रखेंगे उससे आप काम करवा लीजिए। आपका सर्फ एक्सेल, एक्सेल जो है आपको पता ही है, ये आपको लोकल मार्केट में मिल जाता है, ये भी आपको लोकल मार्केट में मिल जाता है। So these things you can find very easily in local market. आपको जहाँ पे स्पेशलाइज्ड करना पड़ेगा, आप ये बता सकते हैं कि अपने कस्टमर्स को ये बता सकते हैं कि मैं आपके घर में जाके आयरनिंग कर दूंगा, या अगर आपको कोई भी स्पेशल इवेंट होता है हम जाके ये सर्विस प्रोवाइड कर देंगे। यहाँ पे आप वैल्यू एडिशन कर सकते हैं, यहाँ पे आप खुद को अलग दिखा सकते हैं दूसरे वेंडर से, ताकि आपको कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा मिले, कस्टमर ज़्यादा से ज़्यादा आपके पास आएगा। कस्टमर तभी आपके पास आएगा जब आप कोई प्रॉब्लम सॉल्व कर रहे हैं। तो यहाँ पे जैसे आपने देखा कि मेरा नौ हज़ार रुपये अगर मैं खर्चा करता हूँ आपका स्टीमर में और सब कुछ मिला के आपका नौ हज़ार रुपये वॉशिंग मशीन का हो गया, फिर मेरा तीन हज़ार रुपये सोचिए कि जो आयरनिंग क्लॉथ है प्लस जो डिटर्जेंट है उसको मिला के, सो मोस्ट प्रोबेबली आपका twenty to twenty five thousand आपका यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड आपका यहाँ पे खर्चा हो जाता है। So this is how still आपके पास थोड़ा सा स्पेयर कैश है, वो आप इन्वेस्ट कर सकते हैं एक वेबसाइट बनाने के लिए, डोमेन बनाने के लिए, एक uh, सही तरीके से आप अपना फेसबुक पेज बनाइए, यूट्यूब चैनल बनाइए, तो उसमें थोड़ा सा इन्वेस्ट कीजिए। तो देखिए, देखेंगे आपका दो लाख के अंदर ही पूरा जो बिजनेस का स्ट्रक्चर है वो आपका तैयार हो जाता है। ट्रेड लाइसेंस के लिए भी आपको पैसा डालना पड़ेगा, उसमें भी आपका पाँच हज़ार रुपये खर्चा आ जाएगा। तो मोटा मोटी आपका विद इन टू लाख रुपीज़ आपका जो बिजनेस है वो स्ट्रक्चर जो है वो आपका खड़ा हो जाएगा और छः महीने आप बिना किसी इनकम के बिजनेस को एटलीस्ट सस्टेन आप कर सकेंगे। So this is how you can start off your business, this is the capital, ये पूंजी आपको निवेश करना पड़ेगा। तो चलिए बात करते हैं कि कौन सा बिजनेस मॉडल यहाँ पे काम करता है। बी टू बी ऑब्वियसली जब आप हो, होटल्स के साथ काम कर रहे हैं, हॉस्पिटल्स के साथ काम कर रहे हैं, बुटीक्स के साथ काम कर रहे हैं, डेकोरेटर्स के साथ काम कर रहे हैं, जब आप जैसे मैंने कहा कि अगर आप होटल्स, हॉस्पिटल इन लोगों के साथ काम कर रहे हैं तो ये बी टू बी हो जाता है, जो आपको बल्क में माल देंगे, वॉल्यूम जो है वो ज़्यादा होगा, मार्जिन जो है वो आपका कम होगा, ठीक है। बी टू सी मतलब business to customer, directly customer के पास तो आप जा ही रहे हैं। न्यूक्लियर फैमिलीज जो हैं, ओल्ड एज होम्स जो है, वहाँ पे आपका वॉल्यूम जो है वो कम होगा और मार्जिन जो है वो ज़्यादा होगा। बी टू मतलब आपका जो बिजनेस है वो फॉल करता है B to B to C, मतलब you are also dealing with businesses and also dealing with customers directly. So this is one of the best format where you can target your customers and get, you know, businesses as well and also direct customers as well. So you are do working in the domain of B2B to C. So this is a very big advantage. तो चलिए हम बात करते हैं कि मार्जिन के बारे में। टिपिकली जो मार्केट में मार्जिन होता है वो होता है forty to forty percent to fifty percent, यानी अगर आपका दस टका अगर आप चार्ज करते हैं तो यहाँ पे आपका पाँच रुपये खर्चा होगा और पाँच रुपये पाँच फिफ्टी परसेंट आपका खर्चा होगा और फिफ्टी परसेंट आपका मुनाफा होगा, यानी पाँच रुपये आपका खर्चा और पाँच रुपये आपका मुनाफा। So it's that that is not a very bad business to be honest. तो यहाँ पे आपका फिफ्टी परसेंट मार्जिन है, गुड इनफ। जब बल्क में काम करेंगे maybe it will go down to twenty five percent और थर्टी परसेंट ये रेंज में काम करेगा। जब आप प्राइवेट में काम कर रहे हैं, मतलब इंडिविजुअल के साथ बी टू सी में काम कर रहे हैं, तो आपका मार्जिन जो है वो forty to forty to fifty percent, B to B में काम करेगा twenty to thirty percent. Industry type जैसे आपको पता है, clothing, cleaning industry, dry clean industry, laundry industry, तो इस इंडस्ट्री में आप काम कर रहे हैं। कॉम्पिटिशन कौन है? कॉम्पिटिशन कौन है? तो कॉम्पिटिशन है आपका लोकल धोबी, क्योंकि आप ऑर्गेनाइज्ड वे में काम कर रहे हैं तो आप फिर भी जो लोकल धोबी है वो ज़्यादा हार्डवर्क कर सकता है, ज़्यादा लेबर दे सकता है, तो लोकल धोबी आपका आपका टारगेट, आपका जो कंपटीशन है सबसे इनिशियल कंपटीशन है। बाद में उसको आप ओवरकम करके, क्योंकि आपके पास ऑनलाइन डिजिटल मार्केटिंग का सपोर्ट है, स्किल StartupYogis का सपोर्ट है, स्टार्टअप ग्रुप के साथ अगर जुड़ते हैं उसका सपोर्ट है, ऑनलाइन मार्केटिंग का सपोर्ट है, आप डायरेक्ट कस्टमर के मोबाइल के अंदर घुस जा रहे हैं जहाँ पे धोबी नहीं जा सकता है, ठीक है। फिर आपके जो लोकल चीप वॉशिंग मशीन अभी बहुत चीप हो गया है, लोग अपने घर में वॉशिंग मशीन रखते हैं, क्योंकि बहुत सारे लोगों के पास अभी अगर कॉलेज का कोई स्टूडेंट है वो वॉशिंग मशीन तो खरीदेगा नहीं, क्योंकि उसको it does not make any sense, वो आपको काम देगा। तो यहाँ पे cheap washing machine is also a competitor. And also दूसरे लॉन्ड्री कंपनीज है, बहुत सारे फ्रेंचाइजीज भी खुल जाते हैं, तो यहाँ पे वो भी आपके कॉम्पिटिटर्स हैं। पर अगर आप सही तरीके से अगर पर्सनलाइज सर्विस प्रोवाइड करते हैं, क्योंकि आपका बिजनेस का जो लोकेशन है वो तीन चार किलोमीटर से ज़्यादा नहीं होगा, so you can give them personalised guidance, आप घर में जाके पहुंचा सकते हैं, घर में जाके आयरनिंग कर सकते हैं, that is a very big advantage. और फिर काम वाली बाई, काम वाली बाई जो घर में काम करती है वो कपड़े भी धोती है, सो काम वाली by is also a competitor. जी हाँ, जो आपसे काम ले लेता है वही आपका कॉम्पिटिटर हो, होता है, वो छोटा हो बड़ा हो, that does not really matter. पर इस जगह पे जैसे आप देखते हैं that is unorganised, आपका जो कॉम्पिटिशन है that is unorganised, that is one of the biggest advantage, ठीक है। अगर आपको ऑर्गेनाइज्ड सेक्टर में काम करते हैं तो ऑर्गेनाइज्ड आपका कॉम्पिटिटर होता है, देन उसमें थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है, but because this is an unorganised sector you can easily you know break the structure and get into it and get more and more customers. So this is where the advantage lies. यहाँ पे आपको इस जगह पे जैसे मैंने कहा कि लोकल धोबी आपके कस्टमर के मोबाइल में नहीं जा सकता, काम वाली बाई खुद को ऑनलाइन प्रमोट नहीं कर सकती, ऐप है वो अलग चीज़ है, पर इंडिविजुअल काम वाली बाई तो खुद को ऑनलाइन प्रमोट नहीं कर सकती, धोबी वाला भी प्रमोट नहीं कर सकता, पर आप कर सकते हैं, आप पर्सनलाइज सर्विस प्रोवाइड कर सकते हैं, आप steam cleaning, steam ironing provide कर सकते हैं जो ये लोग नहीं कर सकते हैं। So this is the advantage, this is the you know this is the reason you will win, and I am pretty much sure ये चीज़ अगर आप फॉलो करते हैं you can definitely win.
तो चलिए बात करते हैं कि कोई एग्जिस्टिंग बिजनेस है या नहीं है। डेफिनेटली है, आपका सदियों से दशकों से चला आ रहा है। तो यहाँ पे existing business, yes there are existing businesses. Are this business franchisable? Yes, laundry के बहुत सारे फ्रेंचाइजीज हैं, फ्रेंचाइज इंडिया में जाके चेक कर सकते हैं। बिजनेस मॉडल क्या है, जैसे आपने देखा बी टू सी टू बी, ये दोनों सब मॉडल में काम करता है, बी टू सी में भी काम करता है, बी टू बी में भी काम करता है। सो, ये जो बिजनेस मॉडल का जो डोमेन है बहुत वाइड है। So you can get customers from anywhere. So you are not defined to a specific domain कि आपको यहीं से कस्टमर मिलेगा, आपको कस्टमर जो है कहीं से भी मिल सकता है। That is the reason why a lot of people are coming into it and they are making very good money into it. So आपको किस तरीके के लेबर फोर्स चाहिए? Obviously you do not need very highly skilled labour. Maybe अगर आप डिजिटल मार्केटिंग करना चाहते हैं या ऑनलाइन प्रमोशन करना चाहते हैं विच यू कैन आउटसोर्स, या खुद ही आप सीख सकते हैं, it's very simple and easy. आपको ज़्यादा पीपीसी ये सब करने की ज़रूरत नहीं होगा, you can do it by yourself. Basic अगर कोर्स करते हैं या स्किल योगी StartupYogis का अगर प्राइवेट वन परसेंट ग्रुप के साथ जुड़ते हैं तो वहाँ पे आपको गाइडेंस मिल जाता है। बट इनिश आपको यहाँ पे लो स्किल लेबर के साथ काम करना पड़ेगा, धोबी या आपके जो आयरन करने वाला बंदा है उनके साथ काम करना पड़ेगा। So you will be dealing with low skill labour और maybe semi skill labour, right, जो पैकेजिंग करेगा, जो सही तरीके से उसको डिलीवर करेगा या कस्टमर से बात करेगा, सेल्स के लिए बात करेगा, अपॉइंटमेंट लेगा। तो यहाँ पे आपको सेमी स्किल लेबर चाहिए होगा या आपको लो स्किल लेबर चाहिए होगा। हाई स्किल लेबर जो है वो आपको नहीं चाहिए होगा, वो आप आउटसोर्स करते कर सकते हैं या खुद सीख के ये जो जिसके लिए आपको हाई स्किल लेबर चाहिए वो काम आप खुद ही कर सकते हैं। तो चलिए इसमें देखते हैं कि ये चीज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये एक नया सेगमेंट मैंने इसको पुटअप किया है कि आपका बिजनेस अगर इसमें शुरू करते हैं तो क्या ये फ्रेंचाइजेबल है, क्या आप इसमें सिस्टम्स तैयार कर सकते हैं कि लॉन्ड्री आएगा, कपड़ा धुलेगा, आयरन होगा, ये सिस्टम्स आप तैयार कर सकते हैं? यस। ऑटोमेशन पॉसिबल है, वॉशिंग मशीन सब कुछ आप कर सकते हैं? यस। मार्जिन्स डिफाइंड है? Yes, forty to fifty percent, twenty to thirty percent. Owner required to manual manually you know monitor the business? No, आप खुद ही कर सकते हैं। इसमें पूरा जो प्रोसेस है वो प्री डिफाइंड है, you don't need to be there. Market big enough? Obviously yes, because urban areas are swelling, semi urban areas are swelling, so market is very big enough. Brand buildup करना रिक्वायर्ड है? जी हाँ, आपको खुद का ब्रांड बिल्डअप करना पड़ेगा। जैसे आप देखोगे धोबी वाला है, फिर आपका बैंड बॉक्स है, बहुत सारे ऐसे बहुत ही वेल नोन आपके लॉन्ड्री कंपनीज है जो चालीस चालीस पचास साल से धंधा कर रहे हैं। तो अगर ये चालीस पचास साल से धंधा कर सकते हैं तो आप क्यों नहीं कर सकते हैं? You can definitely do that. So यहाँ पे अगर आप ब्रांड में थोड़ा सा इन्वेस्ट करते हैं एंड ब्रांड बिल्डिंग उतना आपका हेडेक नहीं है, it's very simple and easy. अगर आप स्किल योगी के वन परसेंट ग्रुप में आते हैं तो हम आपको इसमें गाइड करते हैं, ठीक है, कि किस तरीके से आप अपना ब्रांड बिल्डअप कर सकते हैं। If you spend around you know ten twenty thousand rupees, you can easily build up your own brand, personal brand, मतलब आपके बिजनेस ब्रांड को तैयार कर सकते हैं लोगों के साथ, वेबसाइट के साथ, ऑनलाइन ग्राफिक्स के साथ। It does not cost a lot of money. सिर्फ थोड़ा सा आपको स्मार्ट बनना पड़ेगा और ये वीडियो जब अगर आप देख रहे हैं तो आप डेफिनेटली स्मार्ट हैं।
So how can you win? Obviously price is a very big factor, but price कम करने से भी नहीं होगा, आपको अपना मार्जिन देखना पड़ेगा। यहाँ पे आपको क्योंकि लोकल एरिया में काम कर रहे हैं तो आपको पर्सनलाइज्ड पर्सनलाइज्ड आपको बार बार मैं बोल रहा हूँ पर्सनलाइज्ड तरीके से काम करना पड़ेगा, नहीं तो you won't be able to you know margin में ज़्यादा आप कॉम्प्रोमाइज़ नहीं कर सकते हैं। ब्रांड वैल्यू आपको तैयार करना पड़ेगा, ब्रांड आइडेंटिटी तैयार करना पड़ेगा, visibility has to be there, visibility has to be there, repeat after me, visibility has to be there. आपको ऑनलाइन विजिबिलिटी होना पड़ेगा। Sales marketing has to be there कि व्हाट्सएप में रीच आउट करने से आपको मिल जाएगा, कॉल करने से आपको हेल्प मिलेगा, इवन मेल करने से आपको हेल्प मिलेगा। Location, ऑब्वियसली Location आपका सही होना पड़ेगा, at least you have to be visible in that area. Customer service is very important. आपका फास्ट, सुपर फास्ट सर्विस आप प्रोवाइड कीजिए, ज़्यादा पैसा लीजिए कोई दिक्कत नहीं है आपका, राइट। सुपर फास्ट सिस्टम आप प्रोवाइड कीजिए, सुपर फास्ट सिस्टम आप प्रोवाइड कीजिए, ज़्यादा पैसा लीजिए कोई टेंशन नहीं है। क्वालिटी इज़ इंपॉर्टेंट, क्वालिटी आपको देना पड़ेगा, घटिया माल यूज़ नहीं यूज़ नहीं करना। आपको बताना है कि मैं सर्फ इस्तेमाल करूँगा, मैं ये इस्तेमाल करूँगा, बी ट्रांसपेरेंट कि हम लोग क्या इस्तेमाल करते हैं, हम ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं, इस ब्रांड का सामान इस्तेमाल करते हैं, उसको को ब्रांडिंग में डालिए, कोई दिक्कत नहीं है। Visibility has to be visibility has to be there. Online visibility में जैसे हमने बार बार कहा है कि ऑनलाइन आपको रहना पड़ेगा and offline is also important, right. And subscription packages में बार बार काम कीजिए। मैं बार बार कहता हूँ कि सब्सक्रिप्शन में अगर आप काम करेंगे तो बहुत लॉन्ग टर्म खेलेंगे। ऐसा नहीं कि मैंने दो कपड़ा लिया उसमें से चालीस रुपये कमाया, ऐसा धंधा नहीं करना है आपको। आपको करना है कि मैं महीने का चार सौ रुपये एक एक कस्टमर से उठाऊंगा। तो अगर आप महीने में चार सौ चार सौ रुपये उठाते हैं, अगर आपका सौ कस्टमर या पचास कस्टमर भी है तो चार सौ इंटू पचास कितना होता है, कितना होता है बोलिए, बीस, एक दो तीन, एक दो तीन, बीस हज़ार रुपये आपका फिक्स्ड इनकम हो जाता है। फिर आप उसको आस्ते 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 प्राइसिंग को जो है, वॉल्यूम को जो है बढ़ाइए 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 बढ़ाइए, आठ सौ रुपये कीजिए। आठ सौ रुपये इंटू पचास कितना होता है, कितना होता है, चालीस हज़ार रुपये। तो इसी तरीके से आप जो है अपना जो इनकम जो है आज आसानी से बढ़ा सकते हैं। बेटर मटेरियल आपको यूज़ करना ही पड़ेगा और चॉइसेस ऑफर कीजिए कि आपको कमर्शियल में उसको ज़्यादा हाईफाई नहीं चाहिए होता है, सर्फ एक्सेल नहीं चाहिए होता, आप सस्ता माल यूज़ करो, उसको कम मार्जिन में कम कॉस्ट में दे दो। पर अगर आप इंडिविजुअल को सर्विस प्रोवाइड कर रहे हैं उसको तो ऑब्वियसली सर्फ एक्सेल या अच्छा क्वालिटी का माल चाहिए, तो उसको बोलो कि ठीक है आपका ज़्यादा कॉस्ट लगेगा। बी वेरी ट्रांसपेरेंट, चॉइसेस दो, चॉइसेस दोगे तो आपके साथ टिका हुआ रहेगा। तो अभी हम आ चुके हैं अंत तक और मैं आशा करता हूं कि आपको इस अंत तक आपको पता चल गया होगा कि किस तरीके से आप अपना लॉन्ड्री बिजनेस जब शुरू करेंगे। And I am really thankful that you were patient enough to go through all this. और मैं आपको अभी दिखाने वाला हूं कि किस तरीके से आपका रेफरेंस वीडियोस के लिंक मैं आपको दिखा दूंगा, जिसका लिंक आपका हमारे ब्लॉग पोस्ट में रहेगा, उसका डिस्क्रिप्शन लिंक में दिया हुआ रहेगा। उसी के साथ साथ आप हमारे 1% ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं, जहां पे हम आपको मेंटरिंग करते हैं और आप दूसरे एंटरप्रेन्योर्स के साथ नेटवर्क कर पाएंगे, मदद कर पाए, मदद हम आपको प्रोवाइड करेंगे। अगर आप अपने बिजनेस को इवैल्यूएट करना चाहते हैं, मदद चाहते हैं, बिजनेस प्लान को किस तरीके से आप बेहतर बना सकते हैं, सो हम आपको एक फीडबैक प्रोवाइड करते हैं ताकि आप अपने बिजनेस को और अच्छे तरीके से बना सकें। तो अगर आप जुड़ना चाहते हैं तो इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं या इस लिंक पे जा सकते हैं। उसका लिंक आपके डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ रहेगा।
और आप हमारे ग्रुप के साथ जुड़ सकते हैं जहाँ पे हम आपको मदद करेंगे। ये पूरा एक साल का मेंबरशिप होता है, एक साल में पूरा हम आपको गाइड करेंगे। आप अपने सवाल जवाब, जो भी सवाल जवाब होता है, जो भी दिक्कत होता है, नॉट नॉट रिलेट, अगर आपका बिजनेस तो है ही, उसी के साथ साथ अगर आपका लाइफ का भी प्रॉब्लम होता है, you can share it with the community and our community will definitely help you, ताकि आप उस प्रॉब्लम को आसानी से सॉल्व कर सकें। तो अभी चलिए देखते हैं कि क्या-क्या वीडियोस आप रेफर कर सकते हैं अगर आप इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जानना चाहते हैं। तो यहाँ पे ऐसे देख पा रहे हैं कि ये वीडियो का लिंक है, मैंने ये आपका जो ब्लॉग पोस्ट है वहाँ पे दिया हुआ रहेगा। यहाँ पे पीछे जैसे देख पा रहे हैं कि छोटे से एरिया में उन्होंने धंधा शुरू कर दिया है। पीछे आपका आयरनिंग का काम चल रहा है, स्टीम आयरनिंग का काम चलता है। सो ये पूरा दिखा दीजिए, जैसे स्टीम आयरनिंग आयरनिंग कैसे क्या होता है नहीं होता है, वो पूरा दिखा रहे हैं कि किस तरीके से ये काम कर सकता है। तो इसके बारे में आपको जानकारी मिल जाएगी। और ज़्यादा स्पेस को स्पेस की आपको ज़रूरत नहीं है, आपको रास्ते के ऊपर ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे आपका ये कमर्शियल आपका वॉशर है, इसका फ्रेंचाइजी भी डेफिनेटली होगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको दिखाई देगा कि किस तरीके से आप वॉशिंग कर सकते हैं। वॉशिंग के साथ साथ आपका ड्राइंग एक साथ हो जाएगी। हैवी वॉल्यूम के लिए है अगर आपके पास ज़्यादा वॉल्यूम है, पर इनिशियली आप खुद से शुरू कर सकते हैं। यहाँ पे ये वीडियो में भी इन्होंने बताया कि dark side of industrial laundry business. तो ये सारे वीडियोस जो है आप देख सकते हैं, रेफरेंस दे सकते हैं, because these are domain experts जो आपको गाइड कर पाएंगे। तो इसके सारे वीडियोस के जितने भी सारे लिंक हैं वो इस ब्लॉग पोस्ट में दिया हुआ रहेगा जो हमारे वेबसाइट में है, जहां पे आप जाके इसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जान पाएंगे। तो मैं आशा करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया। तो इस वीडियो ये वीडियो अगर आपको पसंद आया तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हमारे चैनल को दोस्तों तक पहुंचाएं ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को हमारे चैनल के बारे में पता चले, ज़्यादा से ज़्यादा लोग अपना स्टार्टअप खुद शुरू कर पाए, सफल तरीके से आगे बढ़ पाए। सो हम लोग डिटेल में बिजनेस स्टडी, जैसे आप देख पा रहे हैं कि बिजनेस एनालिसिस, बिजनेस इवैल्यूएशन हम प्रोवाइड करते हैं ताकि आपको पता चले कि किस तरीके से आप बिजनेस शुरू करना चाहते हैं। बिजनेस शुरू करना it's not a very big deal, पर अगर आपको ये बेसिक्स ही पता नहीं है सो आप बिजनेस शुरू करने जाएंगे, गिरेंगे गड्ढे में, फिर फंसेंगे कि यार यार क्या करने आया था, क्या हो रहा है, राइट। सो ये चीज़ें ये चीज़ें अगर आपको ध्यान में रहती है, क्योंकि अगर मुझे ऐसा जब मैंने बिजनेस शुरू किया था, अगर ये मेरे पूरे बिजनेस एक्सपीरियंस है मैं आपको शेयर कर रहा हूँ, तो अगर आपको ये पता चलता है तो आपको you are well prepared, because business is something like you are walking in a jungle, ठीक है। अगर आपको ये चीज़ पता होता है ना तो you are more guide, you know you know aware कि हाँ ये हो सकता है, तो मैं इस जगह पे थोड़ा सा ना सतर्क हो जाता हूँ। तो इसी तरीके से आप अपना जो बिजनेस है वो शुरू कर सकते हैं, ग्रो कर सकते हैं और आगे बढ़ सकते हैं। And thank you for you know stay staying in touch. तो लाइक करें इस वीडियो को और हमारे पेज को आप लाइक करके रख सकते हैं, जो बेल आइकन है वो दबा सकते हैं, या यूट्यूब में यूट्यूब चैनल StartupYogis में हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे वीडियोस हम वहाँ पे अपलोड करते हैं रेगुलर बेसिस में। So you can join there and we will help you start your successful business. सिर्फ बकवास नहीं करते हैं, आपको तथ्य देते हैं, सिखाते हैं, समझाते हैं बेसिक्स। आप यहाँ पे मोटिवेशन से कुछ नहीं होने वाला है। आपको अगर बेसिक से नहीं पता है धंधे का तो फिर धंधा नहीं होगा। मोटिवेशन बहुत अच्छी बात है, पर जब धंधा करने उतरते हैं ना, मोटिवेशन कुछ दिन बाद चला जाता है, जब आपको धक्का <laughs> लगता है, कस्टमर आके आपको गाली देता है। तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया। Thank you, take care, bye bye and good night.